नमस्ते, मैं हूं अनुपमा और आज लेके आई हूं मैं Amazon daily wear saree haul. जी हाँ, हम लोगों में से बहुत लोग परेशान रहते हैं कि हम Daily wear में किस टाइप की साड़ी पहने जो मेंटेन करना इजी हो और देखने में अच्छी लगे, मतलब हम अच्छे लगे उसमें। तो काफ़ी कन्फ्यूज़न रहती है, कई बार हम महंगी चीज़ें ले लेते हैं लेकिन वो क्वालिटी हमें सही नहीं मिल पाती है या उसको मेंटेन करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। तो इसके लिए आज का हॉल मैं लेके आई हूँ। I hope आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगेगा। सबसे पहली है ये रेड कलर की साड़ी। तो ये रेड कलर है और ये जॉर्जेट है और ये जॉर्जेट बहुत सॉफ्ट वाला है, पहनने में बहुत ही कंफर्टेबल लगेगा। तो ये साड़ी है, ये रेड कलर की है और Blouse पीस जो इसका है ये साटन टाइप का है ये कपड़ा। अगेन ये बहुत ही सॉफ्ट है और सेम कलर का Blouse पीस है, बस इसका प्रिंट अलग है। और इस साड़ी का जो बॉर्डर है उसमें यही जो Blouse पीस का कपड़ा है वही वाला प्रिंट है, इस टाइप का बॉर्डर लगा हुआ है। और ये साड़ी ऐसी है ना कि आप इसको आ, मतलब घर में भी पहन सकते हैं और छोटे मोटे ओकेज़न में भी आप इसे पहन सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है। और ऐसा कलर है कि आ, मतलब इसको मेंटेन करना बहुत ईजी है और कपड़ा भी इसका अच्छा है कि इसको आपको डेली आयरन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
इन साड़ियों के साथ मैंने ये जो पुराने स्टाइल का मंगलसूत्र है ये टीम किया है और गोल्ड के टॉप्स, और ये जो रिंग है ये बिल्कुल ट्रेडिशनल, मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों के पास, हम लोगों के पास होगी, लेकिन हमने पहनना बंद कर दिया है। आज एक्चुअली मैं Daily wear saree के लिए हॉल कर रही थी तो फिर मुझे ये दिखा, तो मैंने सोचा कि आज मैं इसको पहनूंगी और सही में मुझे पहन के बहुत अच्छा लग रहा है। और अगर आप लोगों के पास भी ऐसा मंगलसूत्र या रिंग हो तो ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि किन किन के पास है।
और नेक्स्ट है ये शिफॉन की साड़ी, ये ग्रीन कलर की है और इसका जो ये बॉर्डर है ये इस टाइप का जरी का बॉर्डर है, लेकिन ये साड़ी बहुत ही सॉफ्ट है, काफ़ी कंफर्टेबल रहेगी डेली यूज़ के लिए। और इसका जो Blouse पीस है वो भी चंदेरी सिल्क टाइप का कपड़ा है और इसमें भी ये जो साड़ी में बॉर्डर है वही वाला बॉर्डर इसमें भी कंटिन्यू है Blouse में। तो आप Blouse चाहे तो इसका सिलवा सकते हैं, नहीं तो अगर आपके पास कोई सिमिलर कलर का हो या मैचिंग का हो तो वो आप पहन सकते हैं। तो अगेन ये साड़ी काफ़ी अच्छी है, इसको आप बाहर भी पहन सकते हैं और डेली यूज़ के लिए भी पहन सकते हैं। इसको भी मेंटेन करना काफ़ी ईजी है, डेली आपको आयरन करने का झंझट नहीं पड़ेगा और इसको वॉश करना भी ईजी है।
अगर आप अपने बच्चों से पूछेंगे या अपने घर के लोगों से पूछेंगे कि आ, आप उनको सबसे अच्छे किस में लगते हैं, तो ऑब्वियसली बोलेंगे साड़ी में, क्योंकि मेरा बेटा भी यही बोलता है। लेकिन वही हो जाता है कि टाइम की शॉर्टेज की वजह से और थोड़ा सा झंझट की वजह से साड़ी पहनना अवॉइड करते हैं। लेकिन ये इस टाइप की साड़ियाँ हैं कि इनको मेंटेन करना बहुत ईजी है। और मुझे लग रहा है कि मुझे भी अब रेगुलर जैसे घर में मैं सूट पहनती हूँ तो साड़ियाँ भी पहननी चाहिए, क्योंकि खुद को अच्छा फील होता है। और जब हम खुद खुश होते हैं, खुद हमें अच्छा लगता है, तो हमारे घर के लोग भी खुश रहते हैं और लड़ाइयाँ कम होती हैं। ये चीज़ मैंने नोटिस की है, I don't know ये सबके ऊपर लागू होती है कि नहीं, कि अगर हम खुद खुश होते हैं तो उस दिन हमारे घर में लड़ाई बहुत कम होती है।
नेक्स्ट है ये शिफॉन की साड़ी। तो ये साड़ी मैं काफ़ी टाइम से ढूंढ रही थी क्योंकि पहले मैंने इसका दूसरा कलर लिया था तो वो मुझे थोड़ा महंगा पड़ा था, अभी ये काफ़ी डिस्काउंट में मिल गया है मुझे।
तो अगर ये स्टॉक में होगा तो आप चेक कर सकते हैं, नहीं तो ये और भी कलर्स में अवेलेबल है तो वो आप देख सकते हैं। तो ये इस साड़ी का आंचल है, आंचल बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं है और ये इसका Blouse पीस है। तो Blouse पीस आप चाहें तो सिलवा सकते हैं, नहीं तो आप जो आपके पास हो वो आप पहन सकते हैं। और अगेन ये बहुत सॉफ्ट साड़ी है और इसका कलर बहुत ही प्लेजेंट है।
इस टाइप की साड़ी अगर आप पहनते हैं तो सबसे बड़ी टेंशन जो होती है ना आयरन की, वो आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाने वाली है। और इसमें ये भी टेंशन नहीं है कि किचन में काम करते हुए कोई छोटी मोटी चीज़ का दाग लग भी गया तो भी चलता है, क्योंकि इसका प्रिंट, कलर, पैटर्न इस टाइप का है कि उसमें बिल्कुल नहीं पता लगेगा। और इसको आप बिना पिन के भी इस टाइप के से पहन सकते हैं, जैसे मैंने बिना पिन लगाए ऊपर आंचल करके रखा है, तो ये बिल्कुल फिसलने वाली साड़ी नहीं है और बहुत कंफर्टेबल है। इजीली आप इसको काम करते समय भी पहन सकते हैं।
उसके बाद ये फिर एक शिफॉन साड़ी है, इसमें इस टाइप का बॉर्डर है। ये जो मैंने दूसरी शिफॉन साड़ी दिखाई थी उससे थोड़ा प्राइस कम है। ये भी काफ़ी अच्छी साड़ी है Daily wear के लिए, इसको भी मेंटेन करना बहुत ईजी है और इसमें आपको ज़्यादा कुछ झंझट नहीं है कि प्रेस करना पड़ेगा। और ये इस टाइप की साड़ी है और ये रहा इसका Blouse पीस। इसके साथ इसके साथ भी प्लेन Blouse पीस है, तो आपकी मर्ज़ी, आप सिलवाना चाहे सिलवा सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी पहन सकते हो। तो ये मैं पहन के आपको दिखाती हूँ।
ये काफ़ी लाइट वेट साड़ी है, ट्रांसपेरेंट है और इसका कलर बहुत ही प्यारा है और ये कई सारे कलर्स में अवेलेबल थी, तो मैंने ब्लू लिया है। जैसे कि ब्लू मतलब वो होता है ना <laughs> कि शगुन होता है, शगुन तो क्या ऐसे ही बोल रही हूँ, लेकिन ब्लू मतलब नहीं चाहते हुए भी मैं ले ही लेती हूँ, पता नहीं कैसे, लेकिन मुझे ब्लू कलर बहुत अच्छा लग रहा है। और जैसी ये साड़ी दिखने में थी तो पहन के मुझे ज़्यादा अच्छा फील हो रहा है और मेरा मन नहीं कर रहा है इस साड़ी को चेंज करने का। और जैसे कि अगर आपको पिन नहीं लगाना हो तो ऐसे भी आप इसको पहन सकते हैं और इस टाइप की साड़ियाँ इनको आप Daily wear में, office wear में आराम से कैरी कर सकते हैं बिना किसी झंझट के।
और नेक्स्ट ये साड़ी है मेरी, ये भी शिफॉन की साड़ी है। तो हम लोग इस रेंज में जो शिफॉन की साड़ी लेते हैं वो इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं होती है, तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और इसको आप घर में, बाहर में कहीं पे भी पहन सकते हैं, बहुत ही प्यारा है। कलर भी इसका आप देख सकते हैं जो हर किसी के ऊपर जचने वाला है। इसके साथ जो Blouse पीस है वो इस टाइप का है, ये चंदेरी सिल्क का कपड़ा है और कपड़े की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, इसमें भी बॉर्डर है। तो ये आपकी मर्ज़ी है, सिलवा सकते हैं, नहीं तो आप नहीं भी सिलवा सकते हैं। और जो भी साड़ियाँ मैंने ली हैं, मैंने इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखा है कि जो Daily wear में कंफर्टेबल हो और मेंटेनेंस में उनका बहुत ही कम टाइम जाए, बहुत ही कम पैसे लगे और सबसे बड़ी बात है कि जिसमें हम थोड़े पतले लगे। <laughs> तो ये चीज़ का ध्यान में रख के मैंने साड़ियाँ मंगवाई हैं।
और ये गाजरी साड़ी तो इसको आप जैसे गोल्डन Blouse के साथ मैंने टीम किया वैसे भी कर सकते हैं, नहीं तो इसके साथ Blouse सिलवा सकते हैं अगर चाहें तो। नहीं तो अगर सब्र ना हो तो जो घर में Blouse पड़ा है उसी के साथ आप पहन सकते हैं। बहुत प्यारी साड़ी है और इसमें आ, मतलब आपका वज़न थोड़ा बहुत ज़्यादा भी हो तो भी आप पतले लगेंगे। और सबसे अच्छी बात है ना प्रेस का झंझट, ना इसको मेंटेन करने का झंझट ज़्यादा, और पहनने पे ये काफ़ी एक्सपेंसिव फील आएगा आपको। और अगर आप इस टाइप की साड़ी Daily wear में, office wear में पहनते हैं तो आपकी पर्सनैलिटी में भी चार चाँद लगेगा, क्योंकि इस टाइप की साड़ी मेंटेन करना बहुत ही ईजी होता है और देखने में ये बहुत अच्छी लगती है।
और लास्ट मैंने एक मैरून कलर का Blouse मंगाया है, क्योंकि मैरून कलर का Blouse ऐसा होता है ना कि हर साड़ी के साथ चल जाता है, बहुत सारी साड़ियों के साथ, हर साड़ी के नहीं, बहुत सारी साड़ियों के साथ चल जाता है। और इसको आप आ, मतलब बाहर जो फेस्टिव टाइप की साड़ियाँ होती हैं उनके साथ भी पहन सकते हैं, Daily wear के साथ भी पहन सकते हैं। और ये बहुत महंगा नहीं है, क्योंकि आजकल तो Blouse की सिलाई इतनी ज़्यादा हो जाती है। और इसके नीचे लाइनिंग है इस टाइप से, और इसके पीछे जो है ये इस टाइप का जरी का वर्क है पूरा, ये आप देख सकते हैं। इसके ऊपर पूरा जरी का वर्क है और इधर स्लीव में भी है। और जिन लोगों को मतलब बहुत ज़्यादा डीप नेक नहीं पसंद है तो वो कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि मैं प्रेफर करती हूँ बहुत ही ज़्यादा डीप नेक, वो मुझे थोड़ा अनकंफर्टेबल लगता है। तो ये आप देख सकते हैं, कपड़ा भी अच्छा है और बहुत सारी साड़ियों के साथ ये चल जाएगा। यही था मेरा आज का Daily wear साड़ियों का हॉल। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा और सभी साड़ियों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप चेक कर सकते हैं। और जैसे जो साड़ियाँ मैंने ली हैं वो दूसरे कलर्स में भी अवेलेबल हैं, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ आपसे नई किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।